हेलो फ्रेंड्स मैं आज आपके साथ शेयर करने जारें उल्टा बड़ा पाव की रेसिपी जो खाने में बहुत ही ज्यादा स्वाधिश्ट होते हैं मैं अंकेता आप सभी का मेरी चानल जैका भी तंकेता में स्वागत करती हूं आलो के साला बनांते के लिए यहां पर मैंने बड़े साइज के मैश अम्जाब की रियुआ हैं साथ यहां पर मैंने प्यान के पत्थ्थे को लिए चाब ल Olisन की आपको लुटे मैके स्वाइक जएस जाएं सर्द्रव मीढ अगर्णाब गरम के लिए अब हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल एड़ कर देंगे आप देल अपने आलो के हिसाब से किरेंगा अगर आप कम आलो का मसाला बना रहे हैं तो एक चम्मच तेल में भी हो जाएगा यहां पर देल हमारे अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसम इसके बाद यहां पर प्याज एकट कर देंगे अब हमें प्याज को अच्छे से कुप कर लेना है हमें यहां पर प्याज को अच्छे से गोल्डन बाउं होटे तक के लिए को पर ला है यहां पर आप देख सकते हैं हमारे जो प्याज है वो सौप्त होना सुरू हो चुके हैं तो बस दो मिनट लगेंगे और हमारे प्याज जो है वो गोल्डन बाउन हो जाएंगे यहां पे आप देख सकते हैं हमारे चुप्याज है वो बिल्कुल गोल्डन रॉन होना शुरू हो चुके हैं तो बस यही तक हमें इसे कुप करना है अब हम इसमें एक छोटा चमस धनिया पौडर एट कर देंगे साथ यहां पे एक छोटा चमस लाल मिर्ज का पौडर एट करेंगे आज़ा चोटा चमस अल्दी पौडर एट करेंगे सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से अगर आप आलू का मसाला बनाते हैं तो इस आलू के मसाले से आप बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं इस तो बहुत सारी रैस्टी देखने के लिए मेरे चैनल में मिल जाएगी आप एवर मेरे चैनल को जरूर विजिट करिएगए आपको वहां पे इसनेक्स की साथ ही व्रत में खाने के लिए बहुत सारी रेसिपी और उसके साथ ही बहुत सारी ग्रेवी रेसिपी पनीर की मिल जाएगी यहां पर मसालों के साथ आलू अच्छे से मिक्स हो चुका है तो यहां पर हम टेस्ट के गॉर्डिंग नमग कर देंगे उसके साथ ही ध आपको पोटेटो मैसर से इसे मैस करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यह देखिए आलो बस यह है कि अच्छे से उबले हुए होने चाहिए उसके बाद आभी सरसे से कढ़ाई में भी अच्छे से मैस कर सकते हैं इससे हमारा जो टाइम में वह बच जाता है और साथ ही परफेक्ट है इसे जद हमें इसे कुक नहीं करना है तो बस अब हम यहां पर गैस को आफ कर देंगे और इसे रूम तेंप्रेशर में आने देंगे अधर्वास गरम आप इसे सेब देना सुरू करेंगे ना तो आपके हाल जल देंगे थोड़ा साई से ठंडा कर लेंगे नमक हमें यहां पर कम ही डालना है जादा यह नहीं करना है क्योंकि हम इसका आलू को जो मसाला बना कर रखे है उसमें भी नमक है एक बर सभी मसालों को बेशन के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक दम ठीक बैटर एक ही साइड में हम इसे फेटना है उसे क्या होगा कि बहुत ही अच्छे से हमारा बेशन जो है उसका बैटर बनेगा और साथ ही अच्छे से एकदम सॉप्ट और उपर से एकदम क्रिस्पी हमारे आलू गड़े बनके तयार हैंगे तो यहां पर थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसका बैटर बना लेंगे एक ही साइड से हमें फेटना है क्योंकि इसे बहुत अच्छे से हमारा जो बैटर है उसमें एयर आएगी और बहुत ही ज्यादा सॉप्ट हमारे पकोड़े बनेंगे यहां पे देखिए बैटर में कितनी ज्यादा स्मूथ है तो बस इसी तरह स हम इसे एक की डिरेक्शन में फिरते जाएंगे लेकिन अभी जो हमारा बैटर है ना वह काफी ठीक है इस तरह से अगर हम बैटर बना के यूज करते है ना तो हमेरे जालू के बड़े हैं उसके ऊपर की लिए और काफी मोटी आए लिए तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा पा उसके लिए यहां पर मैंने ब्रेड लिया है सांथ ही आप मैंने ग्लास लिया है इसके बाद हम इसे रांड सेप में कट कर लेंगे यह देखे जो बचा हुआ है ना यह बेस्ट इस नहीं है आपको मेरे चैनल में बचे हुए ब्रेट के टुकड़ों से या फिर पुराने ब आपको ब्रेड से बनने वाली रसमलाई की रेसिपी और उसके साही तुकड़े की रेसिपी भी मिल गयागी तो इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे और जो यह बचवा ब्रेड है इससे में एक और रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी तो यहां पर देख सकते हैं ब् एक साइड में हम क्या करेंगे कि इमली की मीठी चटनी लगाएंगे इससे बहुत ही अच्छा आपका जो उट्टा वड़ा पाव बनेगा ना उसमें एकदम खटा मीठा तीखा सभी प्रगार का टेस्ट आएगा इमली की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी और सा साथ ही तो आलो में हम बना कर के रहा है उस से अच्छाब्स Ummennat कर देंगे देखेंैं मैं अच्छे से फेला थोसे से लगज प्रगार कर लेना है कि इसके बाद हम दूसरे साइड में भी इसे अच्छे से स्प्रैट कर लेंगे उसी मत कीजिएगा अच्छे से इसके अंदर आलो का मसाला लगाएगा इसी से जो हमारे वड़ा पाउपर जो टेस्ट है वह बहुत बढ़ जाएगा यह काफी अच्छे से लग चुक अच्छे साइड में आलो का मसाला लगा लिया और बीज में खटी मीठी तीखी चेटनी है चलिए अब हमें से फ्राइग करने के लिए एक पैन में अच्छे से तेल को गरम कर लिए हो तेल यह पेम पे होना चाहिए और ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए तो सबसे पहले मैं कि हमारा जो तेल है किता यह देखिए विल्कुल अच्छे से पक चुका है मतलब गरम हो चुका है तो यहां पर मैंने बैटर ले लिया है अब हमने आपर जो उल्टा वड़ा पावन आया था उसे इसमें डिप कर देंगे देखिए चारो तरफ अच्छे से हमें से डिप करन तो बेल्कुल इसी तरह से वाकी के भी उल्टा जो वड़ा पाव है उसे हम प्राइ कर लेंगे यह देखिए एकदम नई रेसिपी है आप भी रेसिपी को जनाएगा मुझे कमेंट करके बताएगा कि आपकी रेसिपी कैसे बनेगी थोड़ा साब इसे लिप्ट करेंगे ना छोड़ देगा यह देखिए और जहां पर आपको लगता है कि बेटर नहीं लगाया तो उसे इस तरह से हां से लगा सकते हैं एक बार में हम यहां पर तीन से चार ही बेटर में डिप करके अपने उल्टा वड़ा पाव डालेंगे जाद हम इसमें नहीं करेंगे यह अब देखिए जितना अच्छा आपका बैटर बने रहागा ना उतना अच्छे से ही यह कुक हो पर देखिए बिल्कुल भी नीचे से चिपका हुआ नहीं है बस यह है कि अभी थोड़ा पका नहीं है हलके हाथों से हम इसे घुमा लेंगे जब तक यह एक से नहीं कुक हो ज जाएगा तो इसलिए मीडियम फ्लेम पर हम इसे कुक करना है यहां पर हमारे जूल्टा वड़ा पावे एक से अच्छे से कुक हो चुक है तो बस अब हम इसे पर देंगे उसके पहले जोई है अपस में चिपक गया है उसे हम अलग कर लेंगे देखिए इसका साइज देखि कि एक ही वड़ा पाव में आपका पेट एक दम से भर जाएगा और यकीन मानिए रेसिपी बहुत ही अच्छी बनती है बहुत ही कम महनत के सांथ आपको यहां पर पाव लाने की भी जरूरत नहीं है घर में जो आपके पास ब्रेड होगी आप उसे बिस रेसिपी को बना सकत हैं ब्रेड की और रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल पर विजोड जरूर करिएगा यह देखे मैंने सभी वड़ा पाव को पलेट दिया है और अब हम दूसरे सेट से भी से अच्छे से कुख होने देंगे घ्यान डखिए कि जब भी आप उल्टा वड़ा पाव को जब करेंगे तो आपको जो तेल है वो काफी जादा होना चाहिए कम में अगर आप इसे अच्छे से फ्राइड नहीं होंगे तो यह देखें जितना हमारा जो उल्टा वड़ा पाव बनाने के लिए हमाने मिक्षिर बनाया था मसाला लगा करके जो स्टफिंग तयार की ति उसका साइज देखिए और इसका साइज देखिए बिल्कुल डबल है उससे एक में ही आपका पेट भरने वाला है तो आप इस रेसिपी को बना करें जोए करिए और कमेंट करिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है और यह ज़ुरूर बताईएगा कि आप ये रेसिपी कहां स करने के लिए बिल्कुल तयार हैं तो चलिए अब हमें से बहा निकाल लेते हैं यह देखिए हम अपने उटावडपा को बहा निकाल लेंगे बहुत ही आसान तरीका है रेसिपी पसंदारी होगी तो लाइक जरूर करिएगा और यह देखिए सूपर क्रिस्पी हमारे उटावडपाव बन करके रेडी हैं तो चलिए अब हम इसकी प्लेटी कर लेते हैं यहां पर उटावडपाव बन करके त्यार हो चुके हैं तो चलिए सबसे पहले इसे कट कर लेते हैं कट करने के लिए थोड़ा धार वाला हम चापू यूज़ करेंगे यह देखिए बहुत ही आसानी से कट रहा है और यह देखिए इसका टेक्शर इसकी लेयर आप यहां से देख सकते हैं बहुत ही पतली लेयर के साथ हमारा जोल्टा बड़ा पाउ बन करके तयार हुआ है बाकी के भी पीश को इसी तरह से कट कर लेंगे यह देखिए चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं यह देखिए बहुत ही अच्छे से हमारी यालो की स्टिफिंग हुई है और साथ ही खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी होते हैं अगर आपको रसीपी पसंद आई होगे तो अगर आपको तीखी हरी मिर्च पसंद है तो आप इसके साथ एंचोय कर सकते हैं बिल्कुल रेड़ी हमारा खाने के लिए उल्टा वड़ा पाओ अगर आपको मेरा उल्टा वड़ा पाओ बनाने का तरीका पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर जीएगा कमेंट करके बताईएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी और साथ ही आप इस तरह से उसके उपर हरीती की चैटनी और इमडी की चैटनी के गानिशिंग कर सकते हैं